नमस्कार दोस्तों, एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है हमारे इस YouTube channel GarvAcademy। अब रटो नहीं समझो में, और GarvAcademy में हम आपके लिए लेकर के आते हैं एक से बढ़ के एक एजुकेशनल वीडियोस। तो दोस्तों लगातार हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहें और जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो यूट्यूब पर जाकर के इस GarvAcademy चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद इस बेल आइकॉन बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे हमारे आने वाले हर वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल सकें और आप लगातार अपडेट हो सकें।
दोस्तों आज ये हमारे UP Special का आठवां वीडियो है। इससे पहले ऑलरेडी हम लोग सात वीडियोस को कंप्लीट कर चुके हैं UP Special के, और जिनमें बहुत ज़्यादा उत्तर प्रदेश से रिलेटेड महत्वपूर्ण टॉपिक्स को कवर किया गया है। तो जिन दोस्तों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है वो हमारे चैनल की प्लेलिस्ट UP Special की प्लेलिस्ट में जा करके उन बाकी वीडियोस को भी देख सकते हैं। और इस वीडियो के अंत में एक एंड स्क्रीन आएगी और उस एंड स्क्रीन पर क्लिक करके भी आप UP Special के बाकी वीडियोस को देख सकते हैं। तो जिन दोस्तों ने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारे इन वीडियोस को बाकी दोस्तों के साथ भी शेयर करें। तो उत्तर प्रदेश एक कृषि प्रधान राज्य है, कृषि प्रधान राज्य है, एग्रीकल्चर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है यहाँ के लिए। और ऐसे में ये जो बांध होते हैं ये कृषि में बहुत ज़्यादा सहायता करते हैं। तो नदियों में बांध बनाया जाता है। तो बांध कौन से हैं, किन नदी पे हैं और कहाँ पर हैं, उसके बारे में मैं इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूँ। जिरगो जलाशय बांध, जिरगो जलाशय बांध की स्थापना उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में हुई और ये जिरगो नदी में है और मिर्जापुर में है। कहाँ है? मिर्जापुर में। इसकी ऊंचाई तीस मीटर है। फिर माता टीला, माता टीला इसको रानी लक्ष्मीबाई बांध के नाम से भी जानते हैं और उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में इसकी स्थापना हुई। बेतवा नदी में माता टीला बांध है और ये झांसी, झांसी में है और इसकी ऊंचाई जो है डैम की है वह है 46 मीटर यानी छियालीस मीटर। रिहंद, रिहंद बांध गोविंद वल्लभ पंत सागर बांध के नाम से भी इसको जानते हैं और गोविंद वल्लभ पंत ये जो उत्तर प्रदेश के हमारे पहले मुख्यमंत्री रहे हैं गोविंद वल्लभ पंत, तो उनके नाम पर ये डैम है। उन्नीस सौ इकसठ ईस्वी में इस बांध की स्थापना करी गई है और रिहंद बांध रिहंद नदी पर है पिपरी सोनभद्र में और इसकी ऊंचाई इक्यानवे मीटर है, 91 मीटर। मूसा कहंद, मूसा कहंद कर्मनाशा नदी में है और ये चंदौली जिले में है। कहाँ है? चंदौली जिले में। कर्मनाशा नदी में मूसा कहंद, कर्मनाशा नदी में, चंदौली में। और इस डैम की जो ऊंचाई है वो है 34 मीटर्स। रामगंगा बांध 1978 यानी उन्नीस सौ अठहत्तर ईस्वी में इसकी स्थापना हुई है और ये बांध रामगंगा नदी पर है और कहाँ है? बिजनौर में। 128 मीटर्स है इसकी ऊंचाई डैम की। रामगंगा काठी बांध उन्नीस सौ अठहत्तर में इसकी भी स्थापना हुई है, रामगंगा नदी में ही है और बिजनौर में ही है और इकहत्तर मीटर इसकी ऊंचाई है। कन्हर डैम, कन्हर डैम ये अभी दुद्धी सोनभद्र में निर्माणाधीन है, अभी बन रहा है, डैम कंप्लीट नहीं हुआ है और इस पर काम जारी है। 39 मीटर इसकी हाइट है। मेजा जलाशय बांध, मेजा जलाशय बांध बेलन नदी पर है, बेलन नदी ये मिर्जापुर में है और मेजा जलाशय बांध भी कहाँ है? मिर्जापुर में, और ये भी अभी निर्माणाधीन है। नेवाड़ी बांध सोनभद्र में है, औरा बांध मिर्जापुर में है, रेसिन बांध चित्रकूट में है, पथराई, पथराई बांध है, ये पथराई नदी है एक और झांसी में है।
राजघाट बांध बेतवा नदी ललितपुर, मोहदा बांध पिरमा नदी हमीरपुर में, गुंटा बांध चित्रकूट में और अर्जुन बांध अर्जुन नदी महोबा में है। तो दोस्तों ये तो उत्तर प्रदेश के प्रमुख बांधों के बारे में हम लोगों ने डिस्कशन किया है। इसके अगले पार्ट में हम लोग UP Special का कोई नया एक वीडियो लेकर के आएंगे। तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन बटन को दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे कि हमारे आने वाले हर वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल सकें। धन्यवाद।